चेप्टर टू हो नंबर शुरू करने जा रहे हैं इसलिए वास्ते तौनों कुछ गल्णा याद रखने हैं बहुत जरूरी आने पहली प्राकर्तिक संख्यामा की हुं दियाने प्राकर्तिक संख्यामा जिसमें इंग्रिश्टे विच अपने नेच्रल नंबर बोल दे हैं वो इक तो शुरू हों दिया बटा जेते तो अनों क्या जानता है कि बटा क्लास दे विच बच्चे गिणों के ने हैं तो इसके तो शुरू कार दे हो देखो एक दो तेन चार है ना कदे जीरो तो शुरू कार दे हो नहीं तो प्राकर्तिक मतलब नैच्रल तो इक तो शुरू ह बैटा इसके प्रकर्तिक संख्या में शुर्वात पता है सानू कि ईक खंदि हैंपर आनतिता शानू नहीं पता, तो कोई वी तो अनो पुछे कि सब तो चोटा प्रकर्तिक संख्या केहां, सब चोटी, तो सही दस सकते हो ना, की सर सब तो छोटी प्रकृतिक संख्या नीचेर नमबर एक है, लेकिन कोई तो ओनों पूछे सब तो वड़ा, तो आई तो सुस्षी किदे दसवर्च होंगे था, योंगे गिंती दगादे खतर मी नहीं हो रही, तो चीखोंगे सार सब तो वटी प्राकृतिक संख्या जा नेचरोन नंबर था नहीं लिखी जा सकती, नहीं दसी जा सकती इसे तरह एक संख्या होंदी है पूरन संख्या, एक डिसी प्राकृतिक संख्या, उनके दी बढ़ रहे हैं अब पूरन संख्या, whole numbers 1-2-3-4-5-2-3-4-7-8, 6-3-4-9-2, इथा मतलब प्राकर्थिक संख्या मैं पूरान संख्या में तो थोड़ी काट हों दी हैं, क्योंकि पूरान संख्या में दिविच्छ जीरो गए, एक्स्ट्रा जादा आगी ना मौंट, इथा मतलब कोई तो उन्हों पूछे कि पूरण संख्या गेड़ी है ते तुस्षी दा साग देओं सार जीरो है ते सब तो वड़ी पोचले वे ता तुस्षी फेर होई कहूंगे कि नहीं लिखी जा सकती है ते इसी किला देओ दारित मैं थोड़ी चीचा लेख भी देती है ता नो ते आना देखियो सारिया प्रकर्तिक संख्यामा पूर संख्यामा हन सही जगलत इदा सकता है सारिया प्रकर्तिक संख्यामा पूरन संख्यामा विच हन हां है गिया एक तो देखो एक भी है दो भी है तेने भी है चार भी है गिया ना सारिया प्रकर्तिक संख्यामा पूरन संख्यामा हन पर सारिय पूरन संख्यामा प्रकर्तिक संख्यामा नहीं हन क्योंकि जीरो उद्धर नहीं होंदा इसका के यार रख लेओ प्रकर्तिक संख्यामा पूरन संख्यामा हो सकते हैं नहीं सारियां पर सारियां पूरन संख्यामा प्रकर्तिक संख्यामा नहीं हो सकते हैं यह दो चीज़ारे सा पूरण संख्या मैं तोय होनों यह समझाा चर्काएं पूरान शंख्या भी लिखी नहीं जा सकतीyinिति संख्या फिर अन्ञेश्ट ने सब्तुी श्राइश करन कि किसी अभ्यास 2.1 देविच उम्मीद अदानों थोड़ा या जड़ा टॉपिक सम जान दे कोशिश किती गई है वो समझाया होईगा उन अप 2.1 अभ्यास शुरू करांगे जेकर किसी बच्चे ने मेरे चैनल नों हजितक सब्सक्राइब ने किता जरूर कार दियो ता जो मेरे विडियो तो आटे फोन तेशो हो सके उन त्याना देखो 2.1 अभ्यास त्याना देखना है सारे ने कोश्चन आ रहे है हीट लिखे प्रशना दे उत्तर दियो आंसर दी फालेंग कोश्चन्स सब दो छोटी पूरन संख्या लिखो राइट दी स्मॉलेस्ट रूल नमबर उन इस स्वाल दा अंसर है solution है तुछी लिखना है जीरो चाहे हो कंजाबी मिनम दा बच्चा होए ते चाहे हो इंग्लिश मिनम दा बस एक कोई आंसर बिटा फिर अंदा है सब दो छोटी प्राकतिक संख्या लिखो राइट दी स्मॉलेस्ट नैचुरल नमबर वेरी गूड सार अगेतर मतलब अगला पिछेतर मतलब पिछला उन्ट उसी देखो पूरण संख्यामाविच जीरो दा अगेतर गेड़ा है एक है ना तो पूरण संख्यामाविच जीरो दा अगेतर है एक तासे solution की दिखांगे जीरो दा अगेतर एक है लगी कर समझ चौथा पाग देखो पूरन संख्यामा विच 0 दा पिछेतर write the predecessor of 0 in whole numbers त्यानना दिख्यो अग 10 दा पिछेतर लबना है पिछेतर बल deeper दो पिछे लेगिन 0 दो पिछे तदर कुछ भी नहीं आदा इसका केदासर के लिखांगे याई सी संभव नहीं not possible पकुए को चीरर तो बीच्छे कुछ भी नहीं हुना तो नहीं है आगले अ देखोड़ अनुड है मेन प्राकर्टिक ही नहीं पता अनुड हो नहीं है पूसा इस तरह से पहला कुश्ण चिड़ा है दो पॉइंट एक अभ्यास था कम्प्रीट हो गया है पिटा उम्मीज करगा कि तो उन्हों वदिया दिखेना समझाई होगी त्यानल दिखना है दूज़ा कुश्ण करांगे दूज़ा कुश्ण देखो हेट लिखे हैं विच्चो कहड़ेक अथन सही अते कहड़ेक अलतन मतलब टू एंट फॉल्स सा कुश्ण है पेरा कुश्ण है शिफर्स अब तो छोटी प्राकर्तिक संख्या है जीरो इस दा स्मॉलेस्ट नैचुरल उट उसी सोचो शिफर्स प्राकर्तिक संख्या है यही ने प्राकर्तिक संख्या था एक तो चुरून दिये इदा मतलब एक गलत कहा रहा है लगी कर समझ एक गलत है एक यह है फॉल्स इंग्लिश वाले बच्छे ने फॉल्स लिखना है पंजाबियों वाले वच्छे ने गलत लिखना है शिफर सब तो छोटी पूरन संक्या है बेलकुल सही क्योंकि प्राकर्तिक संक्याई कि तो शुरून दी है और शिफर तो शुरून दी है पूरण संख्या, 0 is the smallest true number, सही, इंग्रीश वाले बच्छे लिखेंगे true, हर एक पूरण संख्या, एक प्राकर्तिक संख्या है, कि प्राकर्तिक पूरण हो सकती है, पर पूरण प्राकर्तिक संख्या है, every whole number is a natural number, गलत, false, हर एक प्राकर्तिक संख्या, एक पूरण संख्या है, बेल्कुल सही, true, एक सब तो छोटी पूरण संख्या है, नहीं बेटा जी, पूरण संख्या, तर जीरो तो चुरू हो दिये, इदर मतर सब तो छोटी पूरण संख्या, जीरो हेगी, ये गलत कह रहा है, false, समझा रहे हैं सारण हूँ, प्रकर्टिक संख्या हमा विज, प्रकर्टिक संख्या हमा विज, प्रकर्टिक संख्या एक दा कोई पिछेत्तर नहीं हुंदा, उन्टुशे दसो प्राकर्तिक संख्यामा दे विच प्राकर्तिक संख्या इक दा कोई पिछेतर नहीं होंदा सही कह रहा है बेलकुर सही कह रहा है क्योंकि प्राकर्तिक संख्यामा शुरू ही इक दो होंदी है ते ओधा एक दा कोई पिछेतर नहीं होंदा अगेतर हो सकता है ते इसा ही कह रहा है कि पिछेतर नहीं होंदा अगला पाग है इसे दे इंग्लिश वर्जन देख लो ते नेच्रल नॉमबर 1 has no predecessor in natural numbers ते अगला पाग देखो ते आनाल पूरण संख्यामा वेच पूरण संख्या एक दा कोई पिछेतर नहीं होंदा पूरण संख्यामा शुरू 0 तो उन्दी है बटा 0,1,2,3 है न तो एक दा पिछेतर तो हैगा न 0 ते गलत कह रहा है बटा ते दान से किया आएगा गलत false दो अंकादी सब तो वड़ी संख्या सारे नो पता कियों दी है निडिन में पता ना वड़ी संख्या नो नो ना बन दी है कहता दो अंकादी सब तो वड़ी संख्या दा अगेतर पता करो तो तेन अंकादी सब तो छोटी संख्या बन जान दी है, बिल्कुल सही, एक के दो तेन अंकादी बन गे लिए सब तो छोटी संख्या, तेहेगी कह रहा है, सही कह रहा है, True, Successor मतलब अगली रकम, Successor of largest two-digit number, मतलब 99 त्या, Successor पता करांगे, तो त्री डिजिट वाली smallest number बन जाएगी, बिल्कुल सही कह रहा है, अगला बाड़ दो अंकादी संख्या दा अगेतर, अनले जेब पता करांगे, तो अंकादी संख्या दा अगेतर, दो अंकादी संख्या ही रहन दी है, the successor of two-digit number is always a two-digit number, गलत, उन्होपना करांगे, तो तो तेन अंकादी बन गी, एक कह रहा है, गलत, तो सो निडिन में दा पिछेतर तेंसो है उने दस्या बटा पिछेतर मतलब पिछला अगेतर मतलब अगला तो सो निडिन में दा पिछेतर तेंसो है 300 is the producer of 299 गलत फॉस 400 निडिन में दा अगेतर पांसो है बेलकुल सही 400 निडिन में दा पांसो ही ता आंदा है सही कह रहा है समझ लगरी बटा अगेतर मतलब अगली रकम पिछेतर मतलब पिछेतर मतलब पिछली रकम दो अंका दी संख्या दा पिछेतर पता करिए कदे वी एक अंकदी संख्या नहीं होंदा सोचो पिछoptर पता करना है बटा जिए अबपा दो अंकदी संख्या दस लेए तो उताए पिछ Windsor पता कर दिये दस तो पेला किया आता है नौ तो उताओ ऊंकदी नहीं है हैगी न इसलिए उचे, the predecessor of our two-digit number is never a single-digit number. एस अज़े two and false हीगे, ते अनल करने है, तुसी copy दे होते है, जिरूर तो नो समझ आगे होंगे. तीज़ा question देखो बटा, हेट लिखे हैं विच्छों हर एक दा अगेतर पता करो, right, the successor of each of the following, तो नो मैं 10 चुका है, successor, जा गीतर दा मतलब अगली रकम होंदा है, ते कई वरी गिंती बहुत वड़ी है, जानती है, फिर अगली रकम पता करना थोड़ा जवखा हो सकता है, उदे लिखी करते हैं, ऐसी देखो ते अनल, उपर एक दा एक उतर गया, अन्नो सेम आ गया, जीरो आ गया, जीरो आ गया, एक आ गया, ते दा मतलब अंसर कितना आ गया, अगेतर दा, एक जीरो जीरो, नो एक जीरो, लागिकर समझ, इस तरह सब्दा, अगेतर मतलब successor, अन्सर, इसे दरह असी अग ले कुशन करांगे, उन्दू जब आगे देखो, असी अगे तर लिखना है नहीं थे, सब तो पहला से की करांगे, असी अपनी रखम लिखांगे, चार, छे, तेन, जीरो, नो, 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 इक ओधे विच जोड़ दांगे, जोड़ तो सारे नों आओं दिये, ना, ते जोड़ करके किया लग गया, देखो देखो देखो, नो, तेक दास, जीरो, पर एक, नो, तेक दास, जीरो, पर एक, तर जीरो, एकी बन गया, ते बागी से यह मुत रखे, तो टोट आंसर गी आगया तुझी देख सकते हैं चार छे टिन एक जीरो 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 तो टोटा आंसर आगया इसे तरह ती जब आग देखो असे सब तो पर अपनी रखम लिखांगे आट तिन जीरो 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 एक ते उधे विच एक जोड आंगे फिर जोड के सान मिल गया एक तेक दो फिर जीरो दा जीरो फिर 0 उतर गया फिर 0 उतर गया फिर 8 तो आट आट आशर आगया आठ तेन tomorrow तो इल्ड़ी उतने यह दो एक जोड़ागी आगे हितर वासते तुनित बता करना उन से इसे देहें एसे चाथा कुछन करांगे पठाऊंगे पीछेतर गीच करांगे पिछेतर द fattocast 5 CaptainPath इधेis head लिखें हैं विचेँ हरी दFT पथा पता करना है PREDESESOR आश्य अपनी र πεधाम मुम्त लिखना है करणा रहे सुस्कैंगे abj बस दे नो ते नो पता है न कटा होदा तरसा चो एक गया नो फिर नो सेम उतर गया फिर नो सेम उतर गया तो डांसर के ना आ गया नो सोन देन में वैसे भी पता है कि एक हजार तो पहना की होंदा है नो सोन देन में इसे तरह दूजा गुशन देखो 208090 दे बच्छो इक अठाउ करने है 0 ने हासल लेह 9 दा बन गया 8 यह दा बन गया 10 10 दा स्थो 29 8 दाठ सेम आगया 0 भी सेम आगया 8 भी सेम आगया 0 थे 2 तो दा अंसर आगया 208089 पिछ एक तर आ गया दो पा कंप्लेट हो गया ने अगला दिखो दे आनल तीज्जे पाग दे विच कोश्चन है गा तो डेबल सत छे पंच चार तिन दो एक तेरे विच्चो से एक नू माइनेस करन जा रहे हैं साफ साफ देख रहे है तो अनू एक ते विच्चो गया जीरो बाकी सारा सेम ही तवर जाएगा दो तिन चार पंच छे ते सत तो अटा आंसर आ गया है बिटा जी सेवन सिक्स फाइव फो त्री टू जीरो इस कोश्चन दा आंसर आ गया पिछ इतर इसे तरह आगला पाग है लास्ट पाग तो अटे कोल एक दो पंच साथ छे एक ते विच्चो एक कटा होगा नहीं है तो छे दे विच्चो गया उनू पता पंच बाकी सारे सेम उतर गे तो अटा आंसर आ गया है एक दो पंच साथ पंच इस कोशन दा आंसर होगा इस तरह साथ चार कोशन बिटा जी दो पंच एक अब्यास दे कंप्रिट हो गए ने उम्मीद कराँगा तो अनू वदिया दे करना समझाए होगी जे कर मेरी वीडियो वदिया लगी होगे तो अनू समझा रहे होगे तो जुरूर लाइक करें जुरूर कमेंट करें अगर उते हैं मेरे चैनल नो सब्सक्राइब करना ना पूले हो गटा